हैलो एन वेलकम तो अनाबिय क्लासेस. दोस्तो आज हम पढ़ने वाले हैं डिफेरेंस बिट्विन प्राइम नंबर एड अ कॉंपोजेट नंबर. इन दोनों का डिफेरेंस पढ़ने से पहले यह जानना बहुत ज़रूरी है कि यह प्राइम नंबर होता क्या है और यह कॉंप नंबर क्या है आई यह पहले डेफिनेशन देखते हैं what is a prime number a prime number or prime numbers are the numbers that have only two factors one and the number itself जान दीजएगे मैंने क्या बोला कि सिर्फ दो factors तो कोई भी number 1 के अलावा कोई भी number हो उसके कम से कम दो factors तो होते ही ही हैं कौन से दो factors होते हैं एक तो वन होता है और वो नंबर खुद होता है तो यह हमारा prime number हो गया example देखिए 2 3 5 7 11 13 17 19 23 ऐसे बहुत सारे numbers और भी हैं और हमारा composite number क्या है तो composite numbers है composite numbers are the numbers that have more than two factors अब देखिए वहाँ पर क्या था जिसका सिर्फ दो factors है वो prime number हो गया और अगर दो से जादा factor हो गया तो वो composite number हो गया इतना ही difference है examples लेंगे और अच्छे समझेंगे याद रखिएगा जब मैं दो definition दिया था तो definition में देखिए कि मैंने factor को red में किया था क्योंकि यहाँ पर factor का समझना बहुत ज़रूरी है कि factor होता क्या है और हम कैसे निकालते हैं तो example देखिए composite number के 4, 6, 8, 9, 10, 12, 14, 15, etc ऐसे बहुत सारे numbers है आईए जब आप समझते हैं factors क्या होता है क्योंकि अगर factors clear हो गया तो prime number और composite number अपर अराम से clear हो जाएगा अगर एक factor है किसी number का तो वो ना तो prime number है ना तो composite number है अगर दो factor है किसी number का तो वो prime number है और अगर दो से ज़्यादा factor है तो वो composite number है उम्मीद करता हूं समझ गये होंगे फिर भी example देखिए 1 अब बताइए ऐसे कौन से दो number है जिसको हम multiply करेंगे तो 1 आएगा बताइए 1 को multiply करेंगे 1 से तो ही 1 आएगा 1 into 1 is equal to 1 तो यहाँ पर factors कितने हुए है यहाँ पर factors सिर्फ एक हुआ है and that is 1 तो 1 हमारा prime number हुआ क्या नहीं composite number हुआ क्या नहीं one has only one factor दूसरा number देखिए दूसरा number हमारा है two अब बताइए ऐसे कौन से दो number है जिसको हम multiply करेंगे तो two आएगा एक तो हमारा आएगा one और एक हमारा आएगा two one two is a two यहाँ पर देखिए हमारे factors कितने हुए एक तो हमारा factor यह one हुआ और दूसरा हमारा factor यह two हुआ तो दो factor है तो हमारा number क्या होगा यह हमारा number होगा prime number जैसे कि मैंने आपको कहा था कि prime numbers are the number which has only two factors one the number number one and the number itself एक तो one होता है और यह number खुद होता है तो यह हमारा prime number हो गया two factors दूसरा देखते हैं four अब बताइए four के कितने factor हो सकते हैं वैसे कौन से दो number है जिसको हम multiply करेंगे तो four आएगा एक तो हमारा हो गया one और दूसरा the number itself मतलब four तो यह हमारा क्या हो गया इसके दो factors हो गया one and four लेकिन देखिए एक और number है two और two अगर हम two को two से multiply क करेंगे तो four आएगा ना तो four के total कितने factors हो गया one four and two three factors हो गया मतलब दो से ज्यादा हुए तो हर वो number जिसका दो से ज्यादा factor होगा वो क्या होगा हमारा composite number होगा यहाँ पर four हमारा क्या है composite number है more than two factor तो यह composite number है अब देखिए eleven ऐसा कौन सा दो number है जिसको multiply करें तो eleven आएगा पहला one दूसरा number itself eleven और कोई ऐसा number है क्या जो ऐसे दो numbers कोई है जिनको अगर हम multiply करें तो eleven आएगा ऐसे कोई numbers नहीं है और अगर नहीं है तो यह क्या होगी हमारा prime number हो गया क्योंकि इसके सिर्फ दो ही factor है one and eleven आईए 12 रेखते हैं अब 12 में बताईए कौन से दो number है जिसको multiply करें तो 12 आएगा हमारा one and twelve ओके उसके अलावा देखे अगर हम three को four से multiply करेंगे तो भी हमारे 12 आएगा और भी अगर हम two को six से multiply करेंगे तो भी हमारे 12 आएगा यहां पर हमें सिर्फ यह ध्यान देना है ना कि दो factor दो factor से अगर जादा हो गया तीन factor भी ह हो गया तो हमारे यह number क्या हो जाएगा हमारे number composite number हो जाएगा ठीक है बस यही फर्क है कि अगर दो number हुआ तो दो factors हुए तो prime number और दो से जादा हुए तो composite number आईए एक और example लेते हैं 18 और आप बताइए ऐसे कौन से दो numbers को multiply करेंगे तो 18 आएगा 1, 18, very good, 1, 18 जा 18 और देखिए 3 and 6, 3, 6 जा 18 और 9, 2 जा 18 और ही बहुत सारे बट हमें क्या देखना है कि 1, 2 और 2 से जादा factor जिसे 3, 3 factor अगर हो गया तो हमारा यह composite number है ठीक है आई जिर फर्रवट प्रैक्टिस कर लेते हैं एक बार जिसे हमारा 1, 1 के कितने factor है एक ही factor है तो ह प्राइम नमबर हुआ ना तो यह composite number हुआ 2, अब 2 में देखिए 2 factor है तो हमारा प्राइम नमबर हो गया 3, 3 में भी 2 factor है यह हमारा प्राइम नमबर हो गया 4, 4 में 1, 2, 3 factor है मतलब 2 से जादा factors है तो हमारा composite number हो गया 5 में सिर्फ 2 factor है यह हमारा prime number हो गया 6 में again 2 से जादा factor है तो composite हो गया 7 में 2 factor है तो prime हो गया 8 में 2 से ज्यादा factor है तो हमारा ये composite हो गया 9 भी देखिए composite है 10 भी देखिए composite है वैसे ही 11 देखिए सिर्फ 2 factor है तो ये हमारा क्या है prime number है अगेन ये composite ये prime 14 composite 15 composite 16 composite again 17 prime क्योंके 2 factor है 18 composite 19 prime and 20 composite उमीर है आपको समझ में आ गया होगा कि क्या difference है prime number में और composite number में अब चलिए कुछ practice करते हैं Let's practice Moment 29 बताए 29 हमारा prime number है या composite number है ऐसे दो number find कीजिए अब चलिए take your time सबसे पहले क्या होगा one obviously one तो सब में होता है दूसरा क्या होगा the number itself 29 तो हमारा 29 हो गया और कोई नंबर है क्या और कोई भी number नहीं है तो 29 हमारा क्या हो गया prime number आएए देखते हैं 36 36 में कौन सा दो number है जिसको multiply कर 36 आएगा one very good और number itself that is 36 और कोई number है जिसको हम दो number को multiply कर और 36 आ जाए बताए बताएए yes 2 18 जा 36 and 6 6 जा 36 ऐसे बहुत सारे हैं बट चुके हमने क्या देख लिया एक दो तीन फैक्टर चार फैक्टर मतलब दो से ज्यादा फैक्टर है तो यह हमारा क्या हो गया composite number more than two factor composite number next practice करते चलिए 45 बताएए कौन कौन से number 1 45 हाँ यह तो सब में रहेगा और 5 9s are 45 9 5s are 45 तो अगेन यह क्या होगी हमारा composite number more than two factors अब देखिए 49 49 1 49 and 7 7s are 49 again more than two factor तो क्या होगी हमारा composite number very good आईए रिखते हैं 89 89 में 1 and the number itself और भी कोई है क्या नहीं है जब नहीं है तो यह क्या हो गया हमारा यह हो गया हमारा prime number दोस्तों उम्मिद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा कि prime number क्या होता है prime number कैसे find करते हैं यह composite number क्या होता है composite number कैसे find करते हैं यहां पर एक चीज में आपको tips दे दू कि two को छोड़कर two को छोड़कर सारे even number जो हैं वो हमारे क्या होते हैं composite number होते हैं सिर्फ two ही एक ऐसा even number है जो prime number होता है दूसरा tips यह है कि जो number one को छोड़कर के जो भी number prime number है उसके अलावस सारे number क्या होते हैं composite होते हैं that means one को छोड़ दीजिए two onwards जितने भी number है या तो prime होंगे या तो composite होंगे उम्मिद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको पसंद आया है तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों तक जरूर शेयर कीजिए और हाँ अगर आपको पसंद आया है तो चैनल को like कीजिए subscribe कीजिए that's all for the day have a great day thank you